नमस्कार दोस्तों, विकास STUDY circle के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज 27 जनवरी 2023 से संबंधित जो महत्वपूर्ण Current Affairs है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। आप लोग दोस्तों वीडियो के साथ अंत तक अवश्य बने रहें तथा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न है। हाल ही में नासा द्वारा परमाणु थर्मल रॉकेट इंजन बनाने के लिए कौन सी परियोजना को प्रारंभ करने की घोषणा की गई? तो दोस्तों जो नासा है आपको पता होगा, अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा, इसके द्वारा परमाणु थर्मल रॉकेट इंजन बनाने के लिए कौन सी परियोजना को प्रारंभ करने की घोषणा की गई? तो दोस्तों परियोजना या मिशन का नाम है ड्रेको मिशन। इसको दोस्तों इसका उपयोग क्या होगा? तो इस मिशन में दोस्तों जो रॉकेट है या परमाणु विखंडन तकनीक पर कार्य करेगा। ध्यान रखिएगा, जो इसमें रॉकेट है वह परमाणु विखंडन तकनीक पर कार्य करेगा। दोस्तों इसका उपयोग कहाँ होगा? तो गहरे अंतरिक्ष मिशन जैसे मंगल ग्रह पर मनुष्य भेजने में उपयोग होगा। तो दोस्तों जो गहरे अंतरिक्ष मिशन है जैसे मंगल ग्रह पर मनुष्य को भेजना है, उसमें दोस्तों ये ड्रेको मिशन का उपयोग किया जाएगा। ध्यान रखिएगा। आगे देखिएगा, अगर बात की जाए भारत द्वारा मंगलयान दोस्तों किससे प्रक्षेपित किया गया था? तो P S L V C पच्चीस के द्वारा दोस्तों मंगलयान प्रक्षेपित किया गया था दोस्तों। और भारत विश्व का एकमात्र ऐसा देश है जिसने दोस्तों पहले ही प्रयास में अपना जो मंगल मिशन है उसको सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया था। ध्यान रखिएगा, किस और किस किससे प्रक्षेपित किया गया था? तो P S L V C पच्चीस के द्वारा। आगे देखिएगा, आर्टेमी आर्टेमिस मिशन जो है यह किससे संबंधित है? तो आर्टेमिस मिशन जो है नासा का है दोस्तों। नासा द्वारा अमेरिका को सॉरी नासा द्वारा मनुष्य को चंद्रमा पर भेजने से संबंधित है। जो आर्टेमिस मिशन है नासा का है और किससे संबंधित है? तो चंद्रमा पर मनुष्य को भेजने से। ध्यान रखिएगा, नासा द्वारा ट्रोजन क्षुद्र ग्रह पर भेजा गया मिशन कौन सा है? तो लूसी मिशन जो है यह नासा द्वारा ट्रोजन क्षुद्र ग्रह पर भेजा गया मिशन है। चीन का दोस्तों मंगल मिशन कौन सा है, क्या नाम है इसका? तो जूरोंग जो मिशन है यह चीन का मंगल मिशन है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप लोग आर्टेमिस मिशन जरूर ध्यान रखिए कि आर्टेमिस मिशन किससे संबंधित है? तो नासा का मिशन है और मनुष्य को चंद्रमा पर भेजने से संबंधित है। और दोस्तों ये चीन का जो मंगल मिशन क्या है, इसका नाम क्या है? जूरोंग। आगे देखिएगा, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? तो दोस्तों तिरुवनंतपुरम केरल में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र स्थित है। अगला पॉइंट है, रुक्मणी देवी का संबंध किस नृत्य से है? तो दोस्तों रुक्मणी देवी का संबंध जो है वह भरतनाट्यम से है। और भरतनाट्यम दोस्तों किस राज्य से संबंधित है, किस राज्य का लोक नृत्य है? तो दोस्तों तमिलनाडु का यह लोक नृत्य है, तमिलनाडु का।
और ध्यान रखिए दोस्तों, रुक्मणी देवी जो हैं वो भरतनाट्यम से संबंधित हैं। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, दल बदल संबंधित अनुसूची, दल बदल से संबंधित अनुसूची 10 का संबंध किस संविधान संशोधन से है? तो दोस्तों पहली बात तो आप लोग ध्यान रखें कि दल बदल संबंधित अनुसूची कौन सी है, तो अनुसूची है दोस्तों 10। अनुसूची 10 में क्या दिया हुआ है, तो दल बदल से संबंधित दोस्तों नियम दिए हुए हैं। और यह किस संविधान संशोधन से इसमें दोस्तों ये दोस्तों पारित की गई थी, तो बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा दोस्तों दल बदल संबंधी अनुसूची जो है यह पारित की गई थी। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, हाल ही में लॉन्च ई निरीक्षण सॉफ्टवेयर के माध्यम से कौन सी क्षेत्रीय भाषा में उच्चतम न्यायालय के निर्णयों का अनुवाद किया जाएगा? तो दोस्तों जो ई निरीक्षण सॉफ्टवेयर है, ध्यान रखिएगा, ई निरीक्षण सॉफ्टवेयर इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ई निरीक्षण सॉफ्टवेयर जो है इसके माध्यम से कौन सी क्षेत्रीय भाषा में उच्चतम न्यायालय के निर्णयों का अनुवाद किया जाएगा? तो दोस्तों उच्चतम न्यायालय जो है उसके जो निर्णय हैं अभी तक दोस्तों आपको पता होगा केवल इंग्लिश में, अंग्रेजी में दोस्तों इसके निर्णय आते थे अंग्रेजी में, लेकिन वर्तमान में जो हमारे चीफ जस्टिस हैं डी वाई चंद्रचूड़ जी, जो पचासवें क्रम के दोस्तों पचासवें चीफ जस्टिस हैं डी वाई चंद्रचूड़ जी, इन्होंने दोस्तों अभी आदेश पारित किया है कि जो ई निरीक्षण सॉफ्टवेयर है इसके माध्यम से उच्चतम न्यायालय के जो निर्णय होते हैं वह चार क्षेत्रीय भाषाओं में इनका अनुवाद किया जाएगा। और चार क्षेत्रीय भाषाएँ कौन कौन सी हैं? हिंदी, गुजराती, उड़िया और तमिल। ये चार जो क्षेत्रीय भाषाएँ हैं इनमें दोस्तों अब उच्चतम न्यायालय के जो निर्णय आएंगे वह दोस्तों इसमें चार भाषाओं में अनुवाद इनका किया जाएगा। तो दोस्तों इसमें अगर बात की जाए कि ई जो निरीक्षण सॉफ्टवेयर ये है, ई निरीक्षण सॉफ्टवेयर, यह अभी मैंने आपको बताया कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा लॉन्च किया गया और यह निर्णय किसका था, तो दोस्तों जो वर्तमान में पचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं डी वाई चंद्रचूड़ जी, इनका ही यह निर्णय था। ध्यान रखिएगा, आगामी परीक्षा में प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है कि ई निरीक्षण सॉफ्टवेयर किसके द्वारा लॉन्च किया गया, तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, और इसकी मंजूरी किसने दी, तो पचासवें जो मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ जी हैं इन्होंने इस, इसकी दोस्तों मंजूरी दी। और यह दोस्तों कितनी भाषाओं में जो उच्चतम न्यायालय के निर्णयों का अनुवाद करेगी, तो दोस्तों चार क्षेत्रीय भाषाओं में। वे चार क्षेत्रीय भाषाएं कौन कौन सी हैं? हिंदी है, गुजराती है, उड़िया है और तमिल है। दोस्तों जो अनुवाद है ये दोस्तों उच्चतम न्यायालय के निर्णयों का अनुवाद जो क्षेत्रीय भाषाओं में किया जा रहा है, इसका सुझाव किसने दिया था, तो सन 2000 में दोस्तों गठित जो मलिमत, मलिमत समिति थी इसने दोस्तों इसका सुझाव दिया था। ध्यान रखिएगा, सन 2000 में गठित जो मलिमत समिति है इसने दोस्तों इसका सुझाव दिया था।
और अब दोस्तों जो क्षेत्रीय भाषा में इसका अनुवाद किया जाएगा उससे संबंधित जो समिति कौन सी गठित की गई, तो अभय ओका समिति जो है यह इसी का दोस्तों देखरेख करेगी कि जो क्षेत्रीय भाषाओं में अनुवाद किया जाएगा उसका दोस्तों देखरेख जो है कौन सी समिति करेगी, अभय ओका समिति। ध्यान रखिएगा दोस्तों। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है, बात की जाए फास्टर फास्टर पोर्टल और सुबेश सुपेश पोर्टल यह दोस्तों किससे संबंधित हैं, तो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट से संबंधित हैं या सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों इनको लॉन्च किया है, फास्टर पोर्टल और सुपेश पोर्टल। अगला है प्रश्न, कौन सी पंचवर्षीय योजना समय से पहले समाप्त कर दी गई थी? तो दोस्तों जो पांचवी पंचवर्षीय योजना है 1974 से 1978 तक चली, यह दोस्तों समय से पहले ही समाप्त कर दी गई। उसके बाद दोस्तों समाप्त जब की गई तो 1978 से उन्नीस सौ उन्यासी तक और उन्नीस सौ उन्यासी से 1980 तक रोलिंग प्लान जो है चलाया गया था। ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्नीस सौ उन्यासी और उन्नीस सौ उन्यासी से 1980 तक रोलिंग प्लान चलाया गया था। और यह दोस्तों जरूर ध्यान रखिए कि कौन सी पंचवर्षीय पंचवर्षीय योजना जो है समय से पहले समाप्त कर दी गई, तो पांचवी पंचवर्षीय योजना। आगे देखिएगा दोस्तों, अभी आपको पता होगा कि हमारे गणतंत्र दिवस के संध्या पर दोस्तों पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई है। तो दोस्तों जो पद्म पुरस्कार हैं 2023 में कितने लोगों को दिया गया, देखते हैं हम लोग कि गणतंत्र दिवस पर दोस्तों पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई है। इस बार दोस्तों जो पद्म विभूषण हैं वह छः व्यक्तियों को दिए गए हैं। पद्म विभूषण जो है वह छः व्यक्तियों को दिए गए। पद्म भूषण की बात की जाए तो दोस्तों नौ व्यक्तियों को दिए गए और पद्मश्री की बात की जाए तो इक्यानवे व्यक्तियों को दिए गए। कुल मिलाकर दोस्तों 106 लोगों को पद्म पुरस्कार जो है वह दिए जाएंगे। ध्यान रखिएगा पद्म विभूषण कितने हैं, छः, पद्म भूषण कितने हैं, नौ और पद्मश्री कितने हैं, इक्यानवे। टोटल कितने हैं, 106। आगे देखिएगा दोस्तों जो पद्म विभूषण हैं वह किस किस को दिए गए दोस्तों, क्योंकि हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट हैं वह पद्म विभूषण ही हैं। तो दोस्तों देखिएगा जो पद्म विभूषण हैं वह देखते हैं किस किस को प्रदान किए गए। पद्म विभूषण, पद्म विभूषण पहले नंबर पर दोस्तों श्रीनिवास वर्धन, ध्यान रखिएगा नाम श्रीनिवास वर्धन, या अमेरिका के दोस्तों निवासी हैं और भारतीय मूल के हैं, भारतीय मूल के, भारतीय मूल के। इसीलिए दोस्तों यह नाम आपके लिए इम्पोर्टेंट हो, हो जाता है कि दोस्तों एकमात्र इस बार ये एकमात्र भारतीय मूल के दोस्तों व्यक्ति हैं जिन्हें पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया है। इसीलिए दोस्तों यह आपके लिए इम्पोर्टेंट हो, हो जाएगा। और किस क्षेत्र से संबंधित हैं तो विज्ञान और इंजीनियरिंग से संबंधित हैं, विज्ञान और इंजीनियरिंग से। दूसरा नाम है दोस्तों बालकृष्ण दोषी जी। बालकृष्ण दोषी जी इन्हें दोस्तों मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया जा रहा है। अभी हाल में पता होगा दोस्तों दोस्तों दो ही चार दिन की बात है, इनका दोस्तों निधन हुआ है बालकृष्ण दोषी जी का। और यह दोस्तों किससे संबंधित है तो वास्तुकला से, यानी आर्किटेक्चर से, वास्तुकला से संबंधित हैं दोस्तों। और कहाँ के निवासी हैं तो दोस्तों गुजरात के निवासी हैं बालकृष्ण दोषी जी। इन्हें इन्हें भी दोस्तों पद्म पुरस्कार प्रदान किए गए। दोस्तों आगे देखिएगा, बात की जाए जाकिर हुसैन की तो दोस्तों जाकिर हुसैन यह तबला वादक हैं। दोस्तों क्षेत्र कौन सा है? कला क्षेत्र है। और दोस्तों कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं तो दोस्तों तबला वादक हैं, ध्यान रखिएगा। जाकिर हुसैन कहाँ के निवासी हैं? महाराष्ट्र के दोस्तों निवासी हैं जाकिर हुसैन जी। इन्हें भी दोस्तों पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया है। और दोस्तों जो चौथे क्रम का नाम है वह है एस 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 एम कृष्णा। यह दोस्तों सार्वजनिक मामले से संबंधित हैं और कर्नाटक राज्य के रहने वाले हैं एस एम कृष्णा, ध्यान रखें दोस्तों। आगे देखिएगा, अगला नाम है पांचवा दोस्तों दिलीप महालनोबिस। यह यह दोस्तों इन्हें भी मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया जाएगा। और किस क्षेत्र से संबंधित है तो दोस्तों मेडिकल क्षेत्र से संबंधित हैं, चिकित्सा के क्षेत्र से संबंधित हैं। कहाँ के निवासी हैं तो पश्चिम बंगाल के निवासी हैं। दोस्तों दिलीप महालनोबिस की बात की जाए तो दोस्तों हाल ही में इनका भी निधन हाल ही में हुआ है। और इन्होंने दोस्तों किस दवा की खोज की थी तो दोस्तों जो ओ आर एस घोल होता है, ओ आर एस घोल, इसकी दोस्तों खोज की थी दिलीप महालनोबिस ने। ध्यान रखिएगा दोस्तों, इन्हें भी दोस्तों 2023 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। और अगला दोस्तों लास्ट है जो वह नाम है मुलायम सिंह यादव जी। मुलायम सिंह यादव जी, इन्हें भी दोस्तों मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया जाएगा। और कहाँ के निवासी हैं तो उत्तर प्रदेश से दोस्तों आपको पता होगा। एरिया सार्वजनिक क्षेत्र या सार्वजनिक मामले से दोस्तों संबंधित हैं। मुलायम सिंह यादव जी दोस्तों समाजवादी जो पार्टी है, समाजवादी पार्टी, समाजवादी पार्टी के दोस्तों संस्थापक और दोस्तों केंद्र में रक्षा मंत्री रह चुके हैं, रक्षा मंत्री रह चुके हैं। उसके अलावा दोस्तों उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के दोस्तों तीन बार मुख्यमंत्री रहे हैं, तीन बार चीफ मिनिस्टर रहे हैं, ध्यान रखिएगा। मुलायम सिंह यादव जी हाल ही में इनका भी निधन हुआ है। तो दोस्तों इन्हें भी पद्म विभूषण 2023 से सम्मानित किया गया। एक बार नाम और, और आप लोग देख लीजिएगा कौन कौन हैं दोस्तों। श्रीनिवास वर्धन जी, श्रीनिवास वर्धन जी भारतीय मूल के हैं, भारतीय मूल के दोस्तों व्यक्ति हैं, अमेरिका के निवासी हैं, विज्ञान और इंजीनियरिंग क्षेत्र है। बालकृष्ण दोषी जी हाल ही में दोस्तों अभी कल या परसों ही इनकी मृत्यु हुई है, दो तीन दिन हुए इनकी मृत्यु हुई है दोस्तों। तो कहाँ के निवासी हैं? गुजरात के दोस्तों बालकृष्ण दोषी जी। क्षेत्र कौन सा है तो आर्किटेक्चर या वास्तुकला है दोस्तों, आपको पता होगा दोस्तों। जो आर्किटेक्चर का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है? आर्किटेक्चर का वास्तुकला का नोबेल पुरस्कार, आर्किटेक्चर का नोबेल पुरस्कार बोला जाता है प्रित्जकर अवार्ड को। प्रित्जकर अवार्ड को दोस्तों नोबेल बोला जाता है आर्किटेक्चर का। और दोस्तों इन्हें जो बालकृष्ण दोषी जी हैं सन 2018 में प्रित्जकर अवार्ड प्रदान किया गया था, ध्यान रखिएगा। दोस्तों बालकृष्ण दोषी जी या वास्तुकला से संबंधित हैं, इन्हें भी दोस्तों जो है मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों तीसरा नाम है जाकिर हुसैन, महाराष्ट्र राज्य से संबंधित हैं। एरिया कौन सा है, कला है, उसमें भी दोस्तों जो क्या दोस्तों कौन सा यंत्र बजाते हैं तो तबला वादक हैं। अगला नाम है एस एम कृष्णा, कर्नाटक राज्य से संबंधित हैं, सार्वजनिक मामले से संबंधित हैं। पांचवा नाम है दिलीप महालनोबिस, या दोस्तों मरणोपरांत इन्हें पुरस्कार दिया जा रहा है, पश्चिम बंगाल राज्य से संबंधित हैं और मेडिकल क्षेत्र से संबंधित हैं। अगला नाम है दोस्तों मुलायम सिंह यादव जी। मुलायम सिंह यादव जी दोस्तों इन्हें भी मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया जा रहा है और यह भी दोस्तों सार्वजनिक मामले से संबंधित हैं। किस राज्य किस राज्य के निवासी हैं, किस राज्य से संबंधित है तो उत्तर प्रदेश से। ध्यान रखिएगा दोस्तों ये जो छः लोगों को पद्म पुरस्कार दिया जा रहा है इनसे आगामी परीक्षाओं में प्रश्न जरूर बनेगा। दोस्तों ये काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, ध्यान रखिएगा। आगे देखिएगा, बात की जाए दोस्तों पद्म भूषण पुरस्कारों की। दोस्तों जो पद्म भूषण है आपको पता होगा इस बार नौ लोगों को पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया है। इसमें से पहला नाम है देख लीजिएगा S L Bhyrappa. S L Bhyrappa Karnataka राज्य से संबंधित हैं। क्षेत्र कौन सा है, साहित्य और शिक्षा। दूसरा नाम है कुमार मंगलम बिरला, महाराष्ट्र राज्य के निवासी हैं, क्षेत्र है व्यापार और उद्योग। दीपक धर दोस्तों महाराष्ट्र राज्य से संबंधित हैं, क्षेत्र है विज्ञान और इंजीनियरिंग। दीपक धर दोस्तों आप आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 2022 में इन्हें दोस्तों वोल्ट मान पदक से सम्मानित किया गया था दीपक धर जी को। इन्हें दोस्तों पद्म भूषण सम्मान पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया। अगला नाम है दोस्तों वाणी जयराम, तमिलनाडु राज्य के निवासी हैं, कला क्षेत्र से संबंधित हैं। अगला नाम है स्वामी चिन्ना जीयर, या दोस्तों तेलंगाना राज्य से संबंधित हैं, क्षेत्र है आध्यात्मवाद। आगे देखिएगा, अगला नाम है दोस्तों सुमन कल्याणपुर, महाराष्ट्र राज्य से संबंधित हैं, क्षेत्र है कला। अगला है दोस्तों नाम कपिल कपूर, दिल्ली से संबंधित हैं, क्षेत्र है साहित्य और शिक्षा। अगला नाम है सुधा मूर्ति, कर्नाटक राज्य से संबंधित हैं, क्षेत्र है सामाजिक कार्य। अगला नाम है दोस्तों कमलेश डी पटेल, दोस्तों तेलंगाना राज्य से संबंधित हैं, क्षेत्र है अध्यात्मवाद। तो दोस्तों ये नौ लोग थे, इन्हें दोस्तों पद्म विभूषण पद्म भूषण दिया गया। पद्म भूषण नौ लोगों को पद्म भूषण दिया गया है, छः लोगों को पद्म विभूषण दिया गया है। तो दोस्तों ध्यान रखें, ये लोग दोस्तों जो हैं नौ लोग, इन्हें पद्म भूषण दिया गया और दोस्तों ये छः लोग जो हैं इन्हें पद्म विभूषण दिया गया। ध्यान रखिएगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न है, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों बिहार में स्थित है वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, गणतंत्र दिवस पर नई दिल्ली में दुनिया के पहले कोविड रोधी नासिका टीके, इसका नाम क्या है? तो इनकोवैक है। इसको दोस्तों लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो मनसुख मंडाविया के द्वारा लॉन्च किया गया। यह स्वास्थ्य मंत्री हैं दोस्तों। और जो इनकोवैक या टीका है इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया? तो भारत बायोटेक के द्वारा दोस्तों इसका निर्माण किया गया था। भारत बायोटेक दोस्तों कहाँ स्थित है या मुख्यालय इसका कहाँ है? तो हैदराबाद में है। तो ध्यान रखिएगा, दुनिया के पहले कोविड कोविड रोधी जो नासिका टीका है इसका नाम क्या है? इनकोवैक। और दोस्तों ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो मनसुख मंडाविया के द्वारा। और निर्माण किसके द्वारा किया गया? तो भारत बायोटेक के द्वारा इसका निर्माण किया गया है। आगे देखिएगा दोस्तों, अगला प्रश्न है, महिला प्रीमियर महिला प्रीमियर लीग के पहले सीजन के लिए कितनी टीमों का ऐलान किया गया? तो दोस्तों अभी आप अभी तक दोस्तों आपको पता होगा जो पुरुष का प्रीमियर लीग चलता था इसका नाम था आईपीएल, इंडियन प्रीमियर लीग। उसी तरह दोस्तों या आईपीएल जो है यह पुरुषों का पुरुषों की लीग थी। उसी प्रकार दोस्तों इस बार सन 2023 में पहली बार दोस्तों महिला प्रीमियर लीग का आयोजन किया जा रहा है। 2023 में दोस्तों इसका पहला सीजन है, ध्यान रखिएगा। इसके लिए कितनी टीमों का ऐलान किया गया है? तो दोस्तों पांच टीमें जो हैं वह गठित की गई हैं। पांच टीमें खेलेंगी महिला प्रीमियर लीग में और 2023 में दोस्तों इसी वर्ष इसका पहला सीजन है। ध्यान रखिएगा, आयोजन किसके द्वारा किया जाएगा? तो बीसीसीआई के द्वारा दोस्तों आयोजन किया जाएगा। और बीसीसीआई के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? तो दोस्तों रोजर बिन्नी जो हैं वह बीसीसीआई के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। और जो पांच टीमें हैं दोस्तों कौन कौन सी हैं? तो अहमदाबाद दोस्तों, मुंबई, बेंगलुरु, लखनऊ और दिल्ली, ये पांच टीमें जो हैं वह इस बार दोस्तों शामिल की गई हैं। अहमदाबाद जो टीम है दोस्तों सबसे महंगी टीम है, ध्यान रखिएगा। और किसकी टीम है? तो यह अडानी ग्रुप की टीम है, ध्यान रखिएगा, सबसे महंगी टीम है। कितना रुपया दोस्तों इसमें इन्वेस्ट किया गया? तो एक हज़ार दो सौ नवासी करोड़ रुपए, ध्यान रखिएगा कि सन 2023 में महिला प्रीमियर लीग का पहला सीजन दोस्तों खेला जाएगा और इसमें कितनी टीमें हैं? तो पांच टीमें हैं। आगे देखिएगा दोस्तों, अगला प्रश्न है, इंसुलिन की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? तो इंसुलिन की कमी से होने वाला रोग है मधुमेह। अगला है प्रश्न, भारत के सेकंड सीडीएस कौन है? चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ तो जनरल अनिल जो चौहान जी हैं वह भारत के सेकंड सीडीएस हैं। पहले सीडीएस आपको पता होगा, फर्स्ट सीडीएस कौन थे? तो दोस्तों हमारे जनरल दोस्तों जनरल बिपिन रावत जी, ये हमारे दोस्तों फर्स्ट सीडीएस थे। अगला है प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय सीमा सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों 26 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय सीमा सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। और 26 जनवरी को ही दोस्तों आपको पता होगा दोस्तों गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। इसी दिन दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस भी मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, डांडी मार्च कहाँ से प्रारंभ हुआ? दोस्तों डांडी मार्च जो है वह साबरमती से प्रारंभ हुआ। कब से कब तक दोस्तों डांडी मार्च या डांडी यात्रा कब से कब तक चली? तो 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक दोस्तों डांडी मार्च या डांडी यात्रा चली है। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, वित्त आयोग संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो दोस्तों वित्त आयोग जो है वह संविधान के अनुच्छेद 280 में है। बात की जाए कि पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो केसी नियोगी जो हैं यह पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष थे। और वर्तमान में पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो एन के सिंह जो है, नंद किशोर सिंह, यह वर्तमान में पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। बात की जाए दोस्तों राज्य वित्त आयोग किस अनुच्छेद में है? तो राज्य वित्त आयोग दोस्तों अनुच्छेद है अनुच्छेद 243 आई और अनुच्छेद 243 वाई, ये दोनों अनुच्छेद जो हैं राज्य वित्त आयोग से संबंधित हैं। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा यू विन पोर्टल किस उद्देश्य से लॉन्च किया गया? तो दोस्तों जो you you win portal है इसका उद्देश्य क्या है? तो गर्भवती महिलाओं का पंजीकरण करना, प्रसव का रिकॉर्ड रखना और गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण का डिजिटल रिकॉर्ड रखना, यह दोस्तों यूविन पोर्टल का उद्देश्य है। और किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो केंद्र सरकार द्वारा। ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है, स्टॉकहोम सम्मेलन कब हुआ? तो दोस्तों आपको पता होगा 1972 में स्टॉकहोम स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था। और किससे संबंधित है? तो दोस्तों सतत विकास पर यह पहला सम्मेलन है। सतत विकास सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है इस पर दोस्तों पहला विकास है स्टॉकहोम सम्मेलन। और कब हुआ? तो 1972 में हुआ। इसमें दोस्तों भारत की ओर से जो प्रधानमंत्री उस समय इंदिरा गांधी जी थी, उन्होंने भाग लिया था। और वहाँ से दोस्तों वापस आने पर इंडिया में दोस्तों इन्होंने सर्वप्रथम वन्यजीव संरक्षण एक्ट जो है उन्नीस सौ बहत्तर इसे दोस्तों लागू किया। वन्यजीव संरक्षण एक्ट उन्नीस सौ बहत्तर को लागू किया। उसके बाद दोस्तों टाइगर प्रोजेक्ट जो है 1973 में इसे भी लागू किया। ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, जात जाति ममानी महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों जाति ममानी महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया है लद्दाख में। जाति ममानी महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? लद्दाख में। और दोस्तों यह क्यों आयोजित किया जाता है? तो दोस्तों जो चिल्लई कला के दौरान यह आयोजित किया जाता है। चिल्लई कला क्या होता है? तो दोस्तों सर्दी के सर्वाधिक सर्दी के जो 40 दिन हैं उन्हें चिल्लई कला बोला जाता है। लद्दाख में जो सर्वाधिक सर्दी के 40 दिन होते हैं उन्हें चिल्लई कला बोला जाता है। और इन्हीं चिल्लई कला के दिनों में दोस्तों यह जो जाति ममानी महोत्सव है इसका आयोजन किया जाता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, वर्ष 2022 के लिए वर्ष 2022 के लिए आईसीसी की टेस्ट टीम में जगह बनाने वाले एकमात्र भारतीय बल्लेबाज कौन है? दोस्तों वर्ष 2022 के लिए आईसीसी की टेस्ट टीम में जगह बनाने वाले एकमात्र भारतीय बल्लेबाज हैं ऋषभ पंत जी। ध्यान रखिएगा, आईसीसी का मुख्यालय कहाँ है? दुबई में। वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो ग्रेग बर्कले यह वर्तमान में आईसीसी के अध्यक्ष हैं, जो न्यूजीलैंड के निवासी हैं। दोस्तों जो टेस्ट टीम आईसीसी की है, इसमें एकमात्र, इसमें टेस्ट टीम में जगह बनाने वाले एकमात्र भारतीय बल्लेबाज कौन है? ऋषभ पंत। और ये टेस्ट टीम के दोस्तों कैप्टन किसे बनाया गया है? कैप्टन बनाया गया है दोस्तों जो दोस्तों ये आपके बेन स्टोक्स हैं, बेन स्टोक्स। इन्हें दोस्तों स्टोक्स, बेन स्टोक्स को दोस्तों इस टेस्ट टीम का दोस्तों जो है कैप्टन बनाया गया है। और दोस्तों वनडे की बात की जाए, वनडे जो टीम गठित की गई उसका दोस्तों कैप्टन किसे बनाया गया गया है? तो बाबर आजम को। बाबर आजम जो दोस्तों पाकिस्तान के क्रिकेटर हैं, इन्हें दोस्तों वनडे जो क्रिकेट टीम है उसका दोस्तों कैप्टन बनाया गया है। आगे देखिएगा दोस्तों, अगला प्रश्न है, आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, 27 से 31 जनवरी 2023 तक तीस तीसवीं जो राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो दोस्तों जो तीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस है इसका आयोजन किया जा रहा है अहमदाबाद गुजरात में। शुरुआत कब की गई? तो दोस्तों शुरुआत की गई उन्नीस सौ तिरानवे से। इस बार दोस्तों ध्यान रखिए जो राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस है इसका कौन सा संस्करण है? तो दोस्तों तीसवां इसका संस्करण है। और कब से कब तक आयोजित किया जाएगा? तो 27 से 31 जनवरी तक। इस, इसमें दोस्तों इस बार अहमदाबाद गुजरात में आयोजन किया जा रहा है। इसकी थीम क्या है? तो दोस्तों इस बार थीम है understanding ecosystem for health and wellbeing, यह दोस्तों 2023 की थीम है। ध्यान रखें थीम क्या है? Understanding ecosystem for health and wellbeing theme है। और आयोजन हो रहा है दोस्तों अहमदाबाद गुजरात में। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों इसमें आपके जो ये दो पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई है, तो दोस्तों ये आप लोग जरूर ध्यान रखें, क्योंकि आगामी परीक्षा में पद्म भूषण पुरस्कार जो हैं इनसे कुछ जो प्रमुख हैं उनका नाम पूछा जा सकता है। उसके अलावा दोस्तों जो आपके लिए पद्म विभूषण पुरस्कार हैं ये दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो इनसे प्रश्न तो अवश्य ही बनेगा। तो दोस्तों इनको आप लोग बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखें। दोस्तों अगर क्लास आपको पसंद आई हो तो क्लास को दोस्तों लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।